भले गौव माता को मा का दर्जा दिया गया है भले सरकारे गौव मा के नाम से टैक्स भी वसूलती आ रही है पर आज फैली लंपी वाईरिस के चलते गाए माता का बुरा हाल है हाला कि जो गाए पालतू या घरेलू है उनका तो इलाज तो हो भी रहा है पर जिन पश्वों को लोगों ने आवारत छोड़ दिया है उन पश्वों का इस बिमारी के चलते बहुत बुरा हाल है हाला कि कुछ समाज सेवी संस्थाओं वर लोगों ने इन आवारा पश्वों की सेवा के लिए हाथ आगे बढ़ाया है पर इसके बावजूद भी बिमारी ग्रस्थ आवारा पश्यों की हालत दिन प्रते दिन बयानी होती जा रही है ऐसा ही एक मामला नूरपुर की सुलियाली पंचायत की पी डवल्यूडी विश्राम के पास बिमारी ग्रस्थ गाए बैठी हुई थी जिससे आवारा कुत्तों ने जिंदा होने के बावजूद नोचना शुरू कर दिया इससे पहले भी गाउं में कई घरेलू पालतू वा आवारा पशू इस बिमारी से मर चुके हैं यहाँ पर भाजपा का एक कारिकरम भी हुआ जिसमें सांसद मंत्री हजारों की संख्या में कारिकरता वो लोग भी आये पर किसी ने भी इस गाई माता का दुख दर्द नहीं समझा बस पास के पास से सब कुछ देख कर भी अंजान बने रहे फिर रात अरपन चावला व कुछ युवा यहाँ पहुँचे जिन्होंने गाई को दवाई तथा चिकतसाले के करमचारी से इंजेक्शन लगवाया से ग्रस्त हैं सरकार सब कुछ कर रही है पर इन बिमारी ग्रस्त पश्यों के लिए कुछ भी नहीं कर रही हमारी सरकार से अपील है कि इन बिमारी ग्रस्त पश्यों के लिए कुछ किया जाए आज गाउं की कुछ लोगों ने इस गाई की सेवा की है तथा यहां लोकल पश् पूर दिया है लोगों ने तो इनको जो अपना बीमारी चली है लुपोमा क्या वोलते हैं अपने जो जानवर है पूरे बुरी तरह से बीमार है तो इनके लिए ना कोई सरकार कुछ भी नहीं कर रही सिद्धी बात है सरकार का मुझा काम है कि थोड़ा बोचलो इनकी हो करो ल बाकि कोई भी परशासन की तरफ से कोई भी है नहीं आ रही है तो आपने फोर्थ क्लास के डॉक्टर जो है बड़ा अच्छा कारे करें आज भी वह बो डॉक्तर साब भी टीकल आके के गया है गाए बाता हो तो आप क्या चाते हैं जी कर आम अम को यह चाते हैं कि सरकार के हिमाचल प्लस न्यूज के लिए नुर्पूर से भूशन शर्मा की रिपोर्ट